हेलो बच्चों, मैं पूजा और मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो बच्चों, इस वीडियो में हम एमपी बोर्ड कक्षा पाँचवीं की गणित चैप्टर नंबर वन है मछली उछली, इसके क्वेश्चन आंसर सोल्व करेंगे। ये बच्चों, यह वीडियो का थर्ड पार्ट है। फर्स्ट और सेकंड पार्ट मैंने बना दिया है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। तो चलिए बच्चों, वीडियो शुरू करते हैं। तो बच्चों, थर्ड पार्ट हम यहाँ से शुरू करेंगे। यह पेज नंबर दस है। देखिए क्या कह रहा है, कुछ बड़ी संख्याएं। गणित का जादू पुस्तक चार में तुमने लाख संख मतलब चौथी क्लास की जो पुस्तक थी, ठीक है, लाख संख्या के बारे में सुना था जो सौ हजार के बराबर होती है। तुमने पढ़ा भी था कि हमारे देश में लगभग एक लाख ईंट के भट्टे हैं जहां ईंटें बनाई जाती हैं। दूसरा है, तुमने इसके अलावा एक लाख संख्या के बारे में और क्या सुना है। तो बच्चों, इसमें आपको बताना है कि मतलब आपने एक लाख संख्या के बारे में और क्या सुना है। तो इसका आंसर आप ऐसे भी लिख सकते हो कि हमारे देश की जो जनसंख्या है वो किस कैसी है, लाखों में है। प्रश्न दूसरा है, एक हज़ार की संख्या लिखो, ठीक है, पहले एक हज़ार लिखना है। अब एक सौ हज़ार लिखो, तो एक लाख में कितने शून्य होंगे। देखिए बच्चों, एक लाख में कितने शून्य होंगे, पाँच शून्य। इसका आंसर क्या लिखना है, पाँच शून्य। जैसे कि इधर देख सकते हो आप, एक लिखो, एक दो तीन चार पाँच, इकाई ढाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख। तो एक लाख में कितने शून्य हैं बच्चों, पाँच शून्य। ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, पाँच शून्य। नेक्स्ट प्रश्न है, हमारे देश में लगभग दो लाख नावें, कितनी है, दो लाख, ठीक है, उनमें से आधी मोटर बोट है, यानी कि दो लाख नावें, आधी यानी कि एक लाख, ठीक है, मोटर बोट है। तो बताओ, सॉरी बिना मोटर की हैं, जो आधी हैं यानी कि एक लाख हैं वो बिना मोटर की हैं। तो मोटर बोटों की संख्या कितनी होगी, देखो आधी बिना मोटर की है यानी कि एक लाख, तो मोटर बोटों की संख्या भी कितनी होगी, एक लाख होगी। कितनी होगी, एक लाख, ठीक है। नेक्स्ट है बच्चों, मोटर बोटों में से लगभग एक बड़ी एक चौथाई बड़ी मशीनी नाव है, ठीक है। मशीनी नौकाएं कितनी हजार हैं, कोशिश करो और बिना लिखे पता करो। तो देखिए बच्चों, ये क्या कर रहा है, मोटर बोटों में से, अब मोटर बोट कितनी है बच्चों, एक लाख, तो यहाँ लिख दो एक लाख, ठीक है।
एक लाख में पाँच ज़ीरो होती है, जिसमें से एक चौथाई यानी कि एक बटे चार, एक चौथाई को बच्चों क्या बोलते हैं? एक बटे चार, ठीक है। तो चलो इसे सोल्व करते हैं। हज़ार में चार का गुणा करेंगे, सॉरी हज़ार में एक का गुणा, एक लाख में एक का गुणा करेंगे तो एक लाख आ जाएगा। चार से हम भाग दे देंगे इसमें, ठीक है। तो ठीक है, अब देखिए बच्चों चार से इसमें एक लाख में भाग दीजिए, तो इधर हम भाग करते हैं, चार एक दो तीन चार पाँच, ये एक लाख हो गए। हम चार से भाग देंगे, चार दूनी आठ, ठीक है, दस में से आठ गए तो दो बचे। फिर फिर देखिए बच्चों, फिर हम उतारेंगे इधर जीरो, ठीक है, ये वाली जीरो उतरेगी, ये वाली, तो चार पंजे बीस। अब देखिए बच्चों कितने जीरो बची, एक दो तीन, जो जीरो बची है ना वो हम इसके पीछे लगा देंगे। तो हमारा क्या आंसर आ जाएगा बच्चों इसमें, हमारा आंसर आ जाएगा पच्चीस हजार। कितना आ जाएगा? पच्चीस हजार। यानी कि मशीनी नौकाएं कितनी है, लिख दो पच्चीस हजार मशीनी नौकाएं, ठीक है। अब देखिए बच्चों नेक्स्ट है, शायद तुम सोच रहे होंगे कि आखिर कितने लोग हैं जिनकी ज़िंदगी मछलियों से जुड़ी हैं। कुल मिलाकर लगभग एक एक सौ लाख मछुआरे हैं जो मछली पकड़ते हैं, उन्हें साफ करके बेचते हैं, जालों और नावों के नावों को बनाते हैं, ठीक करते हैं। यदि इनकी संख्या एक सौ लाख के लिए हमारे पास नाम है एक करोड़, यानी कि मछुआरों की संख्या कितनी है, एक करोड़। तो तुमने तुमने करोड़ के बारे में सुना है, यह किसके लिए उपयोग में आता है? तो बच्चों इसका आंसर आप लिख सकते हो, हमारे देश की जनसंख्या करोड़ों में है, ठीक है, किसमें है? करोड़ों में। सेकंड है, हमारे एक करोड़ लिखने की कोशिश करो, बहुत सारे शून्यों में उलझ मत जाना। तो देखो बच्चों हम एक करोड़ लिखते हैं, इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़। कितनी जीरो आ गई? एक बार और गिनते हैं, इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़। एक दो तीन चार पाँच छः सात, कितनी आ गई हैं? सात शून्य आ गई इसमें।
अब बच्चों, अब हम आते हैं मछली बाजार पर। क्या तुम कभी मछली बाजार गए हो? अगर हाँ तो तुम्हें पता होगा कि भीड़ और शोर से भरी जगह को मछली बाजार कहते हैं। मतलब मछली बाजार में क्या होता है बच्चों, बहुत ज़्यादा भीड़ होती है, है ना। आज मछली बाजार में बहुत चहल पहल है। कुछ मछुआरों की नावें बहुत सारी मछलियाँ लाई हैं। मछुआरिन चिल्ला चिल्लाकर कीमत बताकर खरीदारों को अपनी ओर बुला रही हैं। मिनी, यहाँ आओ, यहाँ आओ, ये लो छोटी छोटी सार्डिन चालीस रुपये किलो। जो सार्डिन मछली है ना बच्चों, वह कितनी है? चालीस रुपये किलो, यानी कि चालीस रुपये में एक किलो। ग्रेसी, कभी इतना सस्ता नहीं मिलेगा, खरीदो। स्वाड मछली साठ रुपये किलो। ये कितने में बेच रही है? साठ रुपये किलो में। फिर फिलोरम्मा छोटी झींगा मछली डेढ़ सौ रुपये में बेचती है। ये झींगा मछली कितने में बेच रही है? डेढ़ सौ रुपये में। कारू थम्मा स्व स्वकडिस पचास रुपये में, पचास रुपये किलो बेचती है। ठीक है, देखो फाजिमा कठिनाई से ही इस बड़ी मछली किंग फिश को उठा लाई। ये दिख रही है कितनी बड़ी है ये, है ना। वह कहती है यह मछली आठ किलोग्राम की होगी, मैं इसे पूरे बारह सौ रुपये में बेचूंगी। कितने में बेचेगी? बारह सौ रुपये में। तो देखिए बच्चों, अब हम यहाँ पे अभ्यास प्रश्न दिए गए हैं। पहला प्रश्न है, फाजिमा ने बड़ी मछली किंग फिश को कितने रुपए किलो में बेचा? तो देखो बच्चों, कितने में बेचा? किंग फिश उठा लाई, यह मछली अठारह किलोग्राम होगी, इसने पूरे को बारह सौ रुपये में बेचा। कितने में बेचा? बारह सौ रुपये में। तो ये बोल रही है फाजिमा ने बड़ी मछली किंग फिश को कितने रुपए प्रति किलोग्राम में बेचा, यानी कि जो ये मछली थी ना वह आठ किलो की इसने बारह सौ रुपये में बेची। तो हमें बताना है कि जो एक किलो है वह कितने रुपए में बिकेगी। ठीक है, आठ किलो बारह सौ की है तो एक किलो का हमें यहाँ पे बताना है। तो देखिए बच्चों, पेज नंबर ग्यारह, प्रश्न एक, क्लास फिफ्थ का है। ये बोल रही है कि आठ किलो जो किंग फिश का दाम है कितना है बच्चों? बारह सौ रुपये। अब लिखो एक किलो किंग फिश का दाम क्या हो जाएगा बच्चों? बारह सौ में हम किसका भाग दे देंगे? आठ सौ, आठ का। ठीक है, बारह, आठ, आठ रुपये, आठ किलो बारह सौ की है तो एक किलो कितने की होगी? तो बारह सौ में हम आठ का भाग दे देंगे। तो इसे ऐसा लिख सकते हैं बारह सौ बटे आठ। तो देखिए बच्चों, इधर भाग देते हैं हम, बारह सौ में आठ का, आठ एकम आठ, बारह में से आठ गए तो कितने बचे?
चार बचे, फिर ये जीरो इधर उतार दी, आठ पंजे चालीस, ठीक है। अब देखो बच्चों एक जीरो बची तो इधर जीरो लगा दो और इसके नीचे जीरो लगा दो, यानी कि कितने आ गए हमारे डेढ़ सौ रुपये। यानी कि उसने एक किलो किंगफिश कितने में बेची, डेढ़ सौ रुपये में, ठीक है बच्चों, यही इसका आंसर है। तो बच्चों ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ, इसका नेक्स्ट पार्ट मैं जल्दी अपलोड करूँगी, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आपको मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन फटाफट मिल जाए। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।